एलो फ्रेंज में डॉक्टर शोयकॉत और आज मैं डिस्कास करूंगा एक होमियोपैथी टॉनिक जिसका नाम है हार्ट टॉन यह यूटेरो टॉनिक बोला जाता है क्योंकि यह फिमेल जो पॉब्लम होता है मेंस्ट्रॉल पॉब्लम के टाइम में एमसी का टाइम में फिमेल का जो भी तकली पॉतहैं पेट में तर्दोना टाइव एमसी ना अना एमसी का समय हातपव Cake या और फिर भात जैदा ब्लीडिंग्स होना एरेगुलर ब्लीडिंग्स होना इसका फिर के बहुत सारी कॉस होते हैं जैसे ओभारियान सीस्ट होते हैं यूटिराइन फाइब्रोइड्स या दूसरा कोई हर्मोनल प्रॉब्लेम के लिए ऐसा प्रॉब्लेम होते हैं इसके लिए ये ड्रेक्टर वील्मार्क स्वेब कॉम्पानी ने बना हुआ ये दवाई हर्टोन इसका जो कॉम्पोजिशन जो है एब्रोमा रेडिक्स एलेक्टिस फेरिनोसा ओलोफाइलाम सीमिसी फुगारेसिमोसा हेलोनियास डायविका जेनोसिया असो का ये जो सारी दवाई है छे दवाई मिला के बना हुआ है ये सारे के सारे दवाई फिमेल हॉर्मोनल प्रॉब्लम में एमसी का टाइम में जो तकलीफ होता है इससे ठीक खनने में बहुत ही एफेक्टिव मेडिसिन है जो लोग का भी ये प्रॉब्लम होता है उसको ये दवाई रेगुलर खाना है अब इसका डोज जेनरली वान और प्रिंस्पूल एक से दो चामच दिन में दो से टीन टाइम खाना है ये प्रोब्लेम पूरी तरह ठीक हो जाए ये आपको कॉंटिनू घाना होगा ये ऐसा नहीं कि सिफ एमसी के टाइम ही खाना होगा इसको आपको रेगुलर खना होगा जब तक आपका डॉक्टर इसको खान के सलादे तब तक और इसका प्राइस है वान नाइंटेट रूपीज और यह पांच साल तक यह एक्सपैरी डेट रहते हैं पांच साल तक और एक अच्छी बात है यह सुगर फ्री है जिसको सुगर है डियाबिटिस का पेशेंट भी से ले सकते हैं इसमें कोई सुगर नहीं है इसलिए जो लोग को डियाबिटिक पेशेंट है वो लोग भी यह ले सकते हैं और फ्रेंट्स अगर आप लोग को और कुछ सवाल है कुछ जानना चाहते हैं यह हार्टोन के बारे में या दूसरा कोई सवाल है तो मुझे कॉमेंस कीजिए मैं आप लोग कैंसर देने की कोशिश करूंगा आज के लिए इतना है थैंक यू